Henry cavill की मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी जिसका वेट मैं बहुत समय से कर रहा था, जब मैंने पहली बार इसका ट्रेलर देखा था ना, तभी मैं इस मूवी का दीवाना हो गया था और मैं इस मूवी को देखना चाहता था और मैंने फाइनली इस मूवी को देख लिया, जिसका नाम है Argylle. और Argylle इस मूवी का नाम इसलिए क्योंकि Henry cavill का नाम भी Argylle है मूवी के अंदर। जो मूवी मुझे कैसी लगी वो आपको वीडियो में आगे पता चलेगा, बट उससे पहले इस मूवी की बेसिक स्टोरी जान लेते हैं। इसके अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक नॉवलिस्ट की, जिसको हमने Jurassic Park, Jurassic World movie के अंदर भी देख रखा है, तो वही इस मूवी की मेन एक्टर है। उनकी हमें कहानी देखने को मिलती है जो कि एक नॉवलिस्ट होती है, मतलब कि नॉवेल लिखती है और ये स्पियोनाज नोवेल लिखती है जिसके अंदर ये जासूसों के बारे में, स्पाइस के बारे में बताती हैं। लेकिन समस्या उस समय खड़ी हो जाती है जब कुछ स्पाई एजेंसी, एक गवर्नमेंट एजेंसी और एक विलन वाली एजेंसी दोनों इसके पीछे पड़ जाती हैं, क्योंकि ये जो भी लिख रही है वो फ्यूचर में हो रहा है। अब वो कैसे, वो आप मूवी के अंदर देखना, लेकिन इसकी वजह से इसको दोनों एजेंसी, गवर्नमेंट एजेंसी और दुश्मन वाली एजेंसी पकड़ना चाहते हैं, क्योंकि दोनों में से जिसके हाथ ये पहले लग जाएगा उनको एक बहुत बेशकीमती चीज का पता लग जाएगा जिसको काफी समय से जानना चाहते हैं। तो वो क्या है और ये सब चीज क्यों हो रही है वो आपको मूवी के अंदर देखना है। और अब बात कर रहे थे इस मूवी की कुछ अच्छी और बुरी चीजों की, जिससे आपको पता लग जाएगी आखिर आपको मूवी देखनी भी चाहिए या नहीं। तो इस मूवी का सबसे पहला पॉजिटिव पॉइंट है वो सीन जिसको आपने ट्रेलर के अंदर देखा होगा, कई इमेजेस के अंदर देखा होगा और साथ में पोस्टर के अंदर भी उसको देखा होगा। वो सीन काफी अच्छा है। वैसे वो सीन हर किसी के लिए अलग अलग रीजन की वजह से अच्छा होगा, तो आपका क्या रीजन है वो आप खुद डिसाइड कीजिए। बाकी इसका दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है कि इसके कमाल के एक्शन, ये एक Action Comedy मूवी और इसके एक्शन मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए। अगर खासतौर पर मैं दो Action सीन्स की बात करूं, फाइट सीन्स की बात करूं, तो उसमें पहला वो कलर वाला फाइट सीन और दूसरा ऑयल वाला फाइट सीन। अब ऑयल वाला ट्रेलर के अंदर आपने नहीं देखा होगा, लेकिन आप मूवी के अंदर उसको जरूर देखना। और साथ में जितने भी Action इसके अंदर है वो बहुत ज्यादा कमाल के हैं, लेकिन इस मूवी के अंदर आपको कहीं भी खून खराबा देखने को नहीं मिलेगा। Action बहुत सारा है लेकिन खून खराबा नहीं है, क्योंकि ये पीजी थर्टीन मूवी है, मतलब आप इसको बच्चों के साथ भी देख सकते हैं। इसीलिए आप इस मूवी को जॉन विक से कंपेयर नहीं कर सकते Action के मामले में, वो एक अलग मूवी और ये अलग मूवी है। तीसरी चीज इस मूवी के एक्टर्स और एक्टिंग। एक्टिंग हर एक्टर की काफी अच्छी है, लेकिन तीन एक्टर्स खास तौर पर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए। सबसे पहले Henry cavill, क्योंकि Henry cavill का मैं फैन भी हूं, तो हो सकता है इस वजह से उनकी एक्टिंग मुझे पसंद आई, लेकिन Henry cavill का कैरेक्टर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया इस मूवी के अंदर। दूसरा एडन, हो सकता है मैं नाम गलत पढ़ रहा हूं, लेकिन इनकी ये पहली मूवी जिसके अंदर ये मेन लीड में हमें देखने को मिल रहे हैं। वैसे हमको आयरन मैन टू मूवी के अंदर जस्टिन हैमर के रोल में ऑलरेडी दिख चुके हैं। थर्ड एक्टर है ब्रायन, जिनको हमने ब्रेकिंग बैड सीरीज के अंदर देखा था और उनकी एक्टिंग मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। इस मूवी की जो मेन एक्ट्रेस है ये, इनकी एक्टिंग भी काफी अच्छी है, लेकिन ये तीन एक्टर्स खास तौर पर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए इस मूवी के अंदर। उसके साथ में जो फोर्थ पॉइंट है वो है इस मूवी की स्टोरी। इस मूवी की स्टोरी बिल्कुल भी सिंपल नहीं है। यहाँ तक कि जब मैं मूवी देख रहा था मैं प्रिडिक्ट कर रहा था कि अच्छा इस मूवी की स्टोरी ये होगी, लेकिन आधी मूवी बीतने के बाद, लगभग एक घंटा होने के बाद, ये मूवी इस तरीके से पलटी खाती, इस तरीके से ट्विस्ट होती है कि मैं पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाता हूँ। और जो मैं अभी तक सोच रहा था कि ये स्टोरी इसकी होगी वो पूरी तरीके से कोलैप्स हो जाता है। यहाँ तक कि जब मैं दोबारा कोशिश करता हूँ सोचने की अच्छा इसकी स्टोरी ये होगी, तो दोबारा इसके अंदर ट्विस्ट आ जाता है, जिसकी वजह से वो चीज भी कोलैप्स हो जाती है। मतलब ये मूवी ट्विस्ट एंड टर्न से भरी हुई है, बिल्कुल भी ये प्रेडिक्टेबल मूवी नहीं है, पूरी तरीके से अनप्रेडिक्टेबल मूवी है। कोई भी इसको प्रेडिक्ट नहीं कर पाएगा बहुत जल्दी, मैं तो नहीं कर पाया। इसी वजह से इसकी स्टोरी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है। ये मूवी आपको शुरुआत से अपने साथ हुक करके रख लेती है। ये एक फास्ट पेस मूवी, कहीं से भी आपको ये नहीं लगेगा कि ये मूवी लेंदी हो गई है या इसको थोड़ा छोटा होना चाहिए था। यहाँ तक कि अगर ये मूवी थोड़ी बड़ी भी होती तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे ये मूवी दो घंटे से ज़्यादा की है, लेकिन उसके बाद भी ये मूवी मुझे शुरुआत से लेकर एंड तक पूरी तरीके से हुक करके रखती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। फिफ्थ पॉइंट की एक फैमिली मूवी है। शुरुआत में मैंने आपको बताया था, इस मूवी को आप अपने बच्चों के साथ भी देख सकते हैं। इसके अंदर आपको कोई एल कोई भी, इसके अंदर आपको एडल्ट सीन, कोई भी ऐसी चीज़ देखने को नहीं मिलेगी जिसको आप फैमिली के साथ नहीं देख सकते। सिर्फ एक एंडिंग में किस सीन है बस, और कोई ऐसा सीन नहीं है जिसको आप फैमिली के साथ नहीं देख सकते। और साथ में ये एक फिल्मी मूवी है, जो लोग इसको देखने जा रहे हैं दिमाग में वो ये बात रखते हैं कि ये एक फिल्मी मूवी है जिसके अंदर आपको बहुत सारी फिल्मी चीजें देखने को मिलेंगी, जो कि मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आई हैं। लेकिन अब नेगेटिव चीजों की बात कर लेते हैं, तो नेगेटिव में जो सबसे बड़ी हार्ट ब्रेकिंग चीज है वो है henry cavill. मैं इस मूवी को henry cavill के लिए ही देखने गया था, लेकिन henry cavill का रोल इस मूवी के अंदर इतना नहीं है जितना मैं सोच रहा था। पूरी मूवी के अंदर मैं यही सोच रहा था henry cavill का रोल काश इतना होता, ये होता, मतलब मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता, लेकिन इस मूवी के अंदर इतना henry cavill का रोल नहीं है। और मैं henry cavill का बहुत बड़ा फैन हूँ, जब से मैंने मैन ऑफ स्टील मूवी देखी थी, तो मैं इस मूवी को henry cavill के लिए देखने गया था, लेकिन इस मूवी के अंदर henry cavill इतना देखने को नहीं मिले, लेकिन उसकी भरपाई एंडिंग में हो जाती है। वो आप जब देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा क्या एंडिंग में देखने को मिला। और दूसरी नेगेटिव चीज की जो कि इतना मेरे लिए मैटर नहीं करता, वो है कि इसके अंदर प्रैक्टिकलिटी और लॉजिकल चीजों का थोड़ा सा इशू आ जाता है कि कहीं कहीं पे हो सकता है कई लोगों को वो चीजें प्रैक्टिकल या लॉजिकल ना लगे, क्योंकि मैंने शुरुआत में ही आपको बताया कि ये मूवी फिल्मी मूवी है, मतलब इसके अंदर बहुत सी चीजें ऐसी होने वाली हैं जो कि शायद प्रैक्टिकल या लॉजिकल ना हो, लेकिन उसके बाद भी मुझे वो चीज बहुत ज्यादा पसंद आई है। तो सिर्फ एक ही जो नेगेटिव मुझे इस मूवी के अंदर लगा वो है henry cavill, जिसकी वजह से थोड़ा सा मुझे दुख हुआ, क्योंकि मैं henry cavill को बहुत ज्यादा देखना चाहता था। लेकिन इस मूवी की एंडिंग जिस तरीके से हुई है तो हो सकता है सेकंड पार्ट के अंदर हमें henry cavill देखने को मिल जाए बहुत बड़े रोल में, क्योंकि सेकंड पार्ट की हिंट थोड़ी सी इस मूवी के अंदर दी गई है। बाकी मैं इस मूवी को रेट करूंगा 7.5 आउट ऑफ 10 और मुझे तो ये मूवी बहुत ज्यादा पसंद आई है और मैं आपको भी हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस मूवी को जाके देखें अपनी पूरी फैमिली के साथ। हिंदी लैंग्वेज में आप इस मूवी को theatres में देख सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।